नमस्कार दोस्तों, आपका अपने women and baby care channel में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं गर्भवती महिलाओं के कुछ लिए कुछ डाइट tips लेकर आई हूँ। इससे पहले यदि आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को अंत तक देखने के बाद लाइक, शेयर और कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। आज हम जानेंगे कि गर्भवती महिलाएँ ऐसा क्या खाएँ, अपनी डाइट में क्या शामिल करें ताकि वो और उनका होने वाला बच्चा तंदुरुस्त हो। हर महिला गर्भवती होने के बाद अच्छी से अच्छी चीज़ों को अपने डाइट में शामिल करना चाहती है ताकि वो स्वस्थ रहे और उनका शिशु चुस्त और तंदुरुस्त पैदा हो। गर्भावस्था के दौरान आपके शरीर में हार्मोनल असंतुलन होने के कारण आप अपने अंदर ढेरों बदलाव महसूस करती हैं। इन सभी शारीरिक और भावनात्मक बदलावों के बीच कई बार आप खुद भी परेशान हो सकती हैं कि आखिर आपको क्या खाना चाहिए और किन चीज़ों से आपको परहेज करना चाहिए। गर्भावस्था के दौरान खान-पान और लाइफस्टाइल को लेकर भी लोगों के बीच में कई तरह की गलतफहमियां फैली हुई हैं। यह समय आपके लिए भी ऐसा होता है जब आपके दोस्त और परिवार के सभी लोग आपको गर्भावस्था की बधाइयाँ देते हैं। साथ ही साथ काफ़ी लोग गर्भावस्था से संबंधित कई तरह की भ्रांतियाँ भी बताते हैं, जो कुछ लोग इससे संबंधित सही जानकारी भी देते हैं। इस सभी स्थितियों में आप कंफ्यूज रहती हैं और कई बार लोगों की कही सुनी बात को सच मानकर आप उन चीज़ों को अपने खान-पान में शामिल कर लेती हैं जो आपके और शिशु के लिए नुकसानदायक होता है। pregnancy यानी गर्भावस्था के समय महिलाओं को सेहत के प्रति सतर्क होने की आवश्यकता होती है, क्योंकि गर्भस्थ शिशु को सेहत माँ की सेहत पर ही निर्भर करती है। इसलिए गर्भावस्था के दौरान अपनी सेहत का बेहतर ख्याल रखें और स्वास्थ्यवर्धक चीज़ों को अपनी डाइट में शामिल करें। हम आपको बता रहे हैं कि इस समय आप अपने को कैसी डाइट दें। pregnancy में गर्भस्थ शिशु और खुद को पोषण देने के लिए कुछ चीज़ों को अपने भोजन में अनिवार्य तौर पर शामिल करना चाहिए। अब मैं आपको बताती हूँ कि आप अपनी डाइट में क्या-क्या शामिल करें। नंबर एक पर आता है प्रोटीन युक्त चीज़ें। गर्भवती होने पर विशेष रूप से प्रोटीन युक्त चीज़ों को अपनी डाइट में शामिल करें। इसमें दाल, अंकुरित अनाज, दूध एवं दूध से बने पदार्थ, अंडा, मीट आदि को अपनी रोज़ की डाइट में शामिल करें ताकि शरीर में प्रोटीन की आपूर्ति होती रहे।
अब हम दूसरे नंबर पर आते हैं। स्वस्थ pregnancy के लिए आयरन को भोजन में ज़रूर शामिल करें, ये बहुत ही ज़रूरी है। इसमें हरी पत्तेदार सब्जियाँ, अनार, फलियाँ, लीची, किशमिश, अंजीर जैसी चीज़ों को आप प्रतिदिन सेवन करें। इसके अलावा विटामिन सी का प्रयोग ज़रूर करें ताकि शरीर को आयरन सोखने में मदद मिल सके। नंबर तीन पर आता है फाइबर्स और कार्बोहाइड्रेट, यानी शरीर में आवश्यक ऊर्जा और फाइबर्स की आपूर्ति के लिए कार्बोहाइड्रेट युक्त भोजन को प्राथमिकता दें। साबुत अनाज, फल, सलाद जैसी चीज़ों को अपने भोजन में शामिल करें। इसके अलावा छिलके वाली मूंग की दाल खाना इस समय काफ़ी ही फ़ायदेमंद होता है। अब बात करते हैं चिकनाई की, यानी कि फैट की। भोजन में चिकनाई की आवश्यक मात्रा ज़रूर लें, लेकिन इसका अत्यधिक प्रयोग भी ना करें। कुछ फैटी एसिड भ्रूण के मानसिक विकास के लिए बहुत ही ज़रूरी हैं और आवश्यक भी हैं। इनका प्रयोग खाने में ज़रूर करें। इसमें आप गाय के घी का इस्तेमाल बहुत आसानी से कर सकती हैं, बहुत फ़ायदा देता है। होने वाले शिशु की हड्डियों और दांतों के विकास के लिए कैल्शियम की मात्रा अधिक लें। यह आपको पीठ और कमर के दर्द से भी निजात दिलाएगा और ब्रेस्ट फीडिंग के लिए भी तैयार करेगा। इसके लिए दूध व दूध से बनी चीज़ें, फलियां, हरी पत्तेदार सब्जियां, खास तौर से पालक और मूंगफली को अपनी डाइट में शामिल करें। यानी पाँचवें नंबर पर हमने कैल्शियम को स्थान दिया है। अब बारी आती है छठे नंबर की। इसमें आप पानी की मात्रा भरपूर लें। इन सभी के बीच पानी भी भरपूर मात्रा में पिएं, लेकिन एक साथ अधिक पानी पीने से बचें। दिन भर में कम से कम छः से आठ गिलास पानी ज़रूर पिएं। यह शरीर में आवश्यक नमी बनाए रखने के साथ-साथ शरीर के तापमान को भी नियंत्रित करता है और साथ ही साथ पानी की कमी शरीर में नहीं होने देता। यानी आप समय-समय पर ग्लूकोज डालकर या कुछ भी आप जो शिकंजी बनाकर आप पानी पीती रहें। अब सातवें नंबर पर आता है नमक। नमक की अधिक मात्रा लेने से परहेज करें। पहले से ही तैयार प्रोसेस्ड और प्रिजर्व फूड का प्रयोग करने से हमेशा बचें। इसके अलावा नशीले पदार्थों से दूरी बनाए रखें और हो सके तो शाकाहारी भोजन ही करें। अधिक तले भुने व मसालेदार पदार्थों का प्रयोग भी कम से कम करें तो बहुत ही बेहतर होगा।
अब आठवें नंबर पर आता है चाय या कॉफ़ी का अत्यधिक सेवन करने से बचना चाहिए। दिन में अधिक से अधिक तीन कप चाय या कॉफ़ी ले सकती हैं। इसके अलावा अधिक कैफीन स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होता है, आपके लिए भी और आपके होने वाले बच्चे के लिए भी। इसलिए जितना हो सके चाय की मात्रा को कम ही रखें। अब बात करते हैं नंबर नौ की, अधिक फैट और शुगर वाली चीज़ों से भी दूरी बनाए रखें। ज़्यादा मीठा, बेक की हुई चीज़ें आपको नुकसान पहुंचा सकती हैं। यह स्वास्थ्य के लिए तो हानिकारक होती ही हैं, बल्कि आपको pregnancy figure, pre pregnancy figure पाने में भी काफ़ी परेशानी कर सकती हैं। इसलिए ध्यान दें कि फैट और शुगर से दूरी ज़रूर बनाए रखें। अब बात करते हैं नंबर दस की। इस समय आपके शरीर को स्वस्थ रखने के लिए पैदल चलना, yoga तथा अन्य हल्का फुल्का व्यायाम करना बहुत ज़रूरी है। मन को शांत और एकाग्र रखने के लिए आप meditation भी कर सकती हैं। यह अनावश्यक तनाव को कम करने में मदद करता है, आपके और आपके बच्चे के मानसिक स्थिति को बहुत मजबूत करता है। इसलिए आप अपने रूटीन में सुबह और शाम yoga को ज़रूर शामिल करें। ये आप किसी जानकार से सीखें, अपने आप से ना करें। meditation बहुत फ़ायदा देगा ताकि आप अपने हर परिस्थिति के लिए तैयार रहें। ये छोटे-छोटे खाने के tips हैं जो एक प्रेग्नेंट महिला के लिए बहुत ही ज़रूरी हैं। शुरुआत से ही यदि आप इस चीज़ों का ध्यान देते हैं तो आप और आपका बच्चा जो कि आपके गर्भ में पल रहा है बहुत स्वस्थ रहेगा और डिलीवरी के बाद भी बच्चा बहुत चुस्त और तंदुरुस्त पैदा होगा। ये सभी छोटे-छोटे उपाय आप ज़रूर कीजिए और यदि ये मेरे उपाय आपको पसंद आते हैं तो मेरी कम, मेरे को कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। आप सभी ने यदि मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल सके और मेरी वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।